मित्रों, j krishnamurti का the observer is the observed की दूसरी किस्म की व्याख्या आज हम करते हैं। ये जो फ्रेज है इसका दो स्तरों में इसका अर्थ होता है। पहले स्तर का अर्थ आपको मैंने बहुत वीडियो में बताया है कि जो देखने वाला है वो दृश्य है, observer is the observe. हमारे भीतर जो भी केंद्र है मैं का, जिसको मानते कि हम देखने वाला, सुनने वाला, जानने वाला, समझने वाला, नियंत्रण करने वाला, अनुभव करने वाला, जो भी वाला है, ये सब चीज़ करने वाला, वो जो वाला है मैं, उसको हम मानते हैं ये कोई दूसरी चीज़ है, वो मैं दूसरी चीज़ है। और बाहर जो भी दिखाई पड़ती है, सुनाई पड़ती है, अनुभव आती है, वो वस्तु स्थिति, वो भाव, वो सभी चीज़ जो अलग है हम मानते हैं। और दो बातें हैं, वो अनुभव वाली चीज़ है, दिखाई देने वाली चीज़ है, अलग है, देखने वाला वाला है वो अलग है। हम इस तरह अपने को दो भागों में बांटते, मगर ये दो बात इसमें होती नहीं है। जो हमारे अंदर दिखने वाला, सुनने वाला है, वो कुछ है नहीं उधर। वो जो वस्तुएं हैं बाहर दिखाई पड़ने वाली, सुनाई पड़ने वाली चीज़, उसी पे आधारित है, वही है वो भी, है ना। ये observer is the observed की बात है। कैसे है? वही जैसे हम होते हैं उसी तरह हम सुनाई दे, सुनते हैं, देखते हैं। अगर हम क्रोध में हैं तो उस वक्त हमको क्या दिखाई पड़ेगा, क्या सुनाई पड़ेगा, वो क्रोध के आधार पर भी होगा। आप उस वक्त मित्र को भी देखेंगे तो शत्रु की तरह लेंगे उसको, क्योंकि आपके अंदर क्रोध है। तो इसीलिए जो हमारे अंदर वाला है, देखने सुनने वाला, वो जो दिखाई पड़ने वाली, सुनाई पड़ने चीज़ है, उसी से संबंधित है, वही है, वही है। क्योंकि वो जैसा होगा अपने हिसाब से ही वो देखने वाली चीज़ का व्याख्या करेगा, सुनने वाली चीज़ का व्याख्या करेगा, अनुभव होने वाली चीज़ का व्याख्या करेगा। तो इसलिए माइंड दो नहीं होता, मगर हमको ये लगता है कि माइंड में दो बातें होती है, दृश्य और दर्शक।
तो इसीलिए जब ये भ्रम हमको हो जाता, हम क्या करते हैं कि वो जिसको हम, जिस माइंड के हिस्से हिस्से को हम मैं बोलते हैं, observer बोलते हैं, उससे जो अन्य विषय हैं, अन्य विचार है, उसको दबाने में लग जाते हैं, कंट्रोल करने में लग जाते हैं, क्योंकि दो बातें हमको लगती है और उसमें से मैं वाली बात इम्पोर्टेंट है, सत्य है, केंद्र है, हमको ये लगती। तो इसलिए हम उस मैं से और विचारों को कंट्रोल करने में लगते हैं। हमारा मूल समस्या यही है, द्वंद्व है, द्वंद्व में होते हैं हम, मनोद्वंद्व में। मगर जब आप बात जानोगे कि जो हमारे अंदर करने वाला है वो भी एक थॉट ही है, जैसे अन्य थॉट होते हैं। जिस थॉट को आप नियंत्रण करना चाहते हैं उसका थॉट और आपका मैं वाला थॉट, observer वाला थॉट, वो दोनों ही एक ही समान के थॉट है, उसमें कुछ अलग नहीं है। तो इसलिए अपने अंदर मनोद्वंद्व में पड़ना गलत बात है, क्योंकि कौन किसको दबाएगा, जो दबाएगा वो भी दबने वाला ही चीज़ होगा। जिससे आप दूसरों को observe करना चाहते हो वो खुद ही एक observed है, तो वो कैसे दूसरों को कैद में डालेगा। जैसे मैं आपको उदाहरण देता हूँ, एक फूल की माला होती है, सौ पुष्प उसमें है, तो सौ पुष्प में से एक पुष्प ने ये मान लिया कि मैं observer हूँ, देखने वाला हूँ, सुनने वाला हूँ, जानने वाला हूँ, अनुभव करने वाला हूँ। तो अब एक पुष्प उनांश जो और पुष्प है उसको दबाने लगेगा, उन पुष्पों को वो वहाँ से निकालने लगेगा जो अच्छा नहीं लगता है उसको, और जो पुष्प अच्छा लगता है उसको वो सुरक्षा करने लगेगा। तो इस तरह का वो करेगा। मगर वो जो करने वाला पुष्प है वो भी अन्य पुष्प जैसा ही एक पुष्प है, तो उसकी हैसियत कोई है नहीं। हमने केवल उसको महत्व दिया, मगर वो उतना बड़ा है नहीं, वो भी और उनानसे पुष्प जैसा ही एक पुष्प है। तो वो एक पुष्प उनानसे पुष्प से कैसे लड़ेगा, कैसे उसको दबाएगा, क्योंकि वो कमज़ोर है और वो उनानसे है। ऐसे हमारे दिमाग में भी सौ विचार हैं, तो उसमें से एक विचार मैं का विचार है और विचार अन्य विषयों के विचार है। कुल मिला के मैं वाला विचार भी अन्य विचार जैसा सौ विचारों में आएगा। तो इसलिए कौन किसको दबाएगा, कौन किसको देखेगा, है ना, वही उसको देख रहा है। तो इसलिए जब बात हम ये जानेंगे तो माइंड को कंट्रोल करने का कोई उद्देश्य नहीं होगा। अब ये बात ही मूर्खतापूर्ण हो जाएगी माइंड को कंट्रोल करने की, कौन करेगा। तो ये तो व्याख्या हुई माइंड के लेवल पर। आज हम आत्मा के लेवल पर इसका व्याख्या करेंगे। आत्मा के लेवल पर ही भी ये बात होगी, observer is the observe. आत्मा के लेवल भी बात ये है कि हमारी जो आत्मा है वो दो नहीं है, वो एक है। उसको हम मानते हैं वो कुछ observer जैसा होना चाहिए और वो अन्य चीज़ दृश्य होनी चाहिए, हम ये मानते हैं, है ना। हम ये मानते हैं कि हमारे अंदर कुछ रोशनी आ जाएगी, कुछ चैतन्य का प्रकाश आ जाएगा और वो अब क्या होगा, जैसे पहले माइंड था उसी किस्म का एक observer हो जाएगा, कंट्रोलर हो जाएगा और वो सभी कुछ करने लगेगा। और फिर माइंड में चलने उठने वाले विचार जो है उसके सामने वो सभी दृश्य बन जाएंगे। तो इस तरह को हम सोचते हैं। मगर मित्रों, आत्मा के लेवल पर भी यही बात घटित होती है। आत्मा दो होती नहीं है, आत्मा एक होती है और वो खुद को ही जानती है, खुद को ही देखती है और चीज़ों को बारे में उसको पता नहीं होता है। ये बात ऐसी है जैसे एक दिया जल रहा है, दिया जल रहा है और उसका प्रकाश आसपास पड़ रहा है, तो हमको लगेगा कि दो चीज़ हो रहा है, एक दिया चल रहा है और दूसरा आसपास चीज़ें जो है प्रकाशित हो रही हैं। अंधकार में दिया जला हो और दिया भी जल रहा है और आसपास की चीज़ें भी दिखाई पड़ रही है। हमको लगेगा दो बात है, मगर बात उसमें एक ही होती है। वो जो दिया जल रहा है तो उसका जो प्रकाश है वही आ, आर पार फैल रहा है और उसका प्रकाश ही किसी पॉट में पड़ रहा है, किसी कुर्सी में पड़ रहा है, किसी टेबल पर पड़ रहा है, किसी कपड़े पर पड़ रहा है। तो प्रकाश वो जब टेबल पर पड़ रहा है, टेबल, टेबल दिखाई पड़ रही है, तो उस वक्त टेबल अलग नहीं है, है ना, वो दिखाई पड़ने वाली चीज़ नहीं है, क्योंकि टेबल पर जो प्रकाश है वो उसी दिए का प्रकाश फैला हुआ है। तो प्रकाश को भी अगर हमारे जैसा भ्रांतियाँ हो तो प्रकाश भी ये कहने लगेगा, जब टेबल पर प्रकाश पड़ेगा तो तब वो प्रकाश बोलेगा कि मैं टेबल हूँ। कोई प्रकाश कुर्सी पर पड़ेगा तो वो बोलेगा कि मैं कुर्सी हूँ। तो इस तरह उसको भ्रम होगा हमारे जैसा, अगर उसके पास भी ऐसी व्यवस्था हो तो। मगर उधर प्रकाश एक ही है, दिए से निकल रहा है और सभी जगह पर वो फैल रहा है, तो दो प्रकाश है नहीं उधर, मगर वो प्रकाश के होने के कारण चीज़ें दिखाई पड़ती है, देख कोई नहीं रहा है उधर, है ना। तो उस दिए का प्रकाश जो है अगर उसको आपने बंद कर दिया तो सभी उधर से नष्ट हो जाएगा और अंधकार आ जाएगा। तो इसी तरह जो हमारी चेतना है, चेतना दिए की जैसी है, जैसे दिए जलता है, है ना, तो आसपास उसकी किरणें फैलती हैं, तो चेतना का भी ऐसा ही आस आर पार ये रोशनी होती है और वो जहाँ भी पड़ती है वहाँ उस चीज़ को प्रकाशित कर देती है। तो प्रकाशित करने के बाद हमको ये लगता है कि ये अलग चीज़ है, ये अलग चीज़ है। जहाँ जहाँ प्रकाश पड़ा, ये जो मन है अभी मैं क्यों बोलता है, ये भी उसी आत्मा का प्रकाश का कारण ही है। हमारे अंदर जो चैतन्य है उसका जो प्रकाश है मन पर भी पड़ता है और उसी प्रकाश से मन भी प्रकाशित होता है और मन भी बनता है। मगर ये बनने के कारण मैं मानने लगा कि अपने को मैं कुछ अलग हूँ, मगर वो अलग है नहीं। जैसे कुर्सी ने अगर मैं अलग हूँ मान लिया तो क्या होगा, तो इसी ऐसे ही बात हमारे अंदर भी हो गई। हमारा मन जो है वो मैं, मैं मानने लगा, मगर प्रकाश जो है वो चैतन्य का ही प्रकाश था। तो मित्रों, observer is the observer, चैतन्य जो है वो एक ही होता है, वही ऑब्जर्व, observer होता है, वही observed होता है, वो स्वयं में स्वयंभू होता है, वो अद्वैत होता है। Observer is the observed की बात जो है वो अद्वैत की बात है, दो नहीं होगा। चेतना के लेवल में भी दो नहीं होगा, मन के लेवल में भी दो नहीं होगा। मन के लेवल में दो नहीं होगा, हमने ये पहले जाना था, है ना। इसमें हमने ये जाना कि चैतन्य का भी, चैतन्य भी एक ही होता है, दो हिस्सा उसमें नहीं होता है। दिखने वाली चीज़ अलग, दिखाई पड़ने वाली चीज़ अलग नहीं होगी, क्योंकि जो देखेगा वो दिखाई पड़ने वाली चीज़ से भिन्न हो जाएगा, है ना, और वो स्वयं हो जाएगा। तो फिर वो स्वयं ही स्थिर हो जाएगा और उसके आगे कुछ नहीं बचेगा, जिसको हम observed विषय बोलते हैं। तो विषय कोई नहीं बचेगा उधर। और जो देखेगा वो पीछे सरकता जाएगा, है ना। जैसे बाहर की आंख दिखती है किसी पेड़ को, तो पेड़ से पीछे आ जाएगी आंख, अलग हो जाएगी। और इस आंख के अंदर से कौन देख रहा है? हमारा कर्तापन व अर्थात मैं। तो वो मैं फिर उस आंख से पीछे हो गया। और उस मैं को कौन प्रकाशित कर रहा है? आत्मा। तो वो चैतन्य वो फिर और पीछे चले गया। तो सबसे लास्ट में क्या बचेगा? वही होगा चैतन्य, जिसको कोई और नहीं देखेगा, जो विषय नहीं बनेगा, वो विषय नहीं बन सकता, वो विषय ही होगा। तो वो स्वयं में स्थिर होगा, उसके पीछे कोई नहीं होगा उसको देखने वाला फिर, और उसके आगे भी कुछ नहीं बचेगा जिसको वो देखेगा, उसके लिए भिन्न चीज़ नहीं होगी, एक ही चीज़ होगी।
है ना। उसके आगे विचार नहीं होंगे, उसके आगे मन नहीं होगा, क्योंकि जैसे अंधकार के आगे वो अंधकार नहीं होता है ना प्रकाश के आगे, तो इसी तरह जब चैतन्य में हम होंगे तो कोई भी अंधकार नहीं बचेगा, मन का अज्ञान नहीं बचेगा। तो कौन देखेगा, किसको देखेगा? तो इसलिए बोलते हैं परमात्मा ही परमात्मा को देखता है, हम परमात्मा को नहीं देखते। मगर हमको लगता है कि मैं जो है आत्मा को जान लूँ, हम आत्मा को नहीं जान पाएंगे, आत्मा ही आत्मा को जानेगी, ये बात है। और उधर दो नहीं होगा, आत्मा को जानने वाला कोई और नहीं होगा। तो बात ये बनेगी वहाँ पर भी observer is the observe, जो देखने वाली होगी वही दिखाई पड़ने वाली भी होगी, और जो दिखाई पड़ने वाला होगा वो ही observer भी होगा, दूसरा कोई observer नहीं होगा चेतना के लेवल पर। मित्रों, इस किस्म का रहस्यमय ज्ञान जानने के लिए कुछ ध्यान की साधना करना चाहते हैं तो मुझे व्हाट्सएप पर बात करें, डिस्क्रिप्शन में वो नंबर दिया हुआ है।